एक बार फिर से सोगताब का हमारी यूटूब चैनल पर अभी की बड़ी अपडेट निकल कर आईए उपी पंचाई चुनाओ से आपको बदादे राज निर्वाचन आयोगो उत्तर प्रदेश निर पंचाई चुनाओ को लेकर बड़ा बयान दिया है तो बने रहीएगा पंचाई चुनाओ में पिर्धान के पिर्तियासी या निरवर्दमान मानियों को चुनाओ अभी करता आजएंट नहीं बना पाएंगे राज निर्वाचन आयोग उत्तर प्रदेश ने इसकी सक्त मना ही की है इसके पीछे आयोग की मनसा साफ है कि कोई भी व्यक्ति मतदान क दोरान किसी प्रकार का दबाव ना बना सके राज जिनर्वाचन आयोग उत्तर प्रदेश पंचाई चुनाओ नगरी निकाए ने हिदायतें दे रखी हैं चुनाओ के दोरान क्या करें और क्या ना करें आयोग ने इसपश्ट तोर पर कहा है कि पंचाई चुनाओ के दोरान पूर्टमान मंत्री बिलाक पुर्मोख या किसी ऐसे व्यक्ति का चुनाओ अभी करता ना बनाए जाए जो भारस सरकार राज सरकार या निकायों से किसी पिरकार का लाब हासिल कर रहा हो आयोग ने ये भी कहाए कि परतियासी किसी भी सूरत में अपराधिक प्रबर्ती के लोगों से आज़न्ट ना बनाये जाए राज निर्बाइचन आयोग उत्तर पर्देश पंचाई चुनाव नगरी निकाय ने ये भी कहाए कि किसी भी उम्मीदबार के रूप में ख़ड़े होने या ना होने देने पर मतदाताओं को मतदान करने या ना करने के लिए दवाव देने या किसी भी प्रकार का उपहार द चुनाओ प्रिक्रिया शुरू होते ही आयोग के निर्देसों का पालन कराने के लिए पुलिस और प्रिसासने का दिकारी सामने आ जाएंगे जाती वा धरम के आधार पर बोट मांगना अनुचित। उसके समर्थन के किसी भी दूसरे प्रित्यासी के व्यक्तिया चरित्र को लेकर कोई टिपड़ी नहीं करेंगे। प्रिस्ताब को मंजूरी दी जा सकती है इसी सत्र में लाए जाने वाले विदेख के मसंदे भी पास कराए जाएंगे। कैबिनेट की बैठक सुमबार साम को होगी। मुखमत्री ये सुमबार को सुबह यूपी दिवस के आज़न के सिल्चले में नियोड़ा जाएंगे। साम चार बजे भाए लखनवू लॉट आएंगे। दोस्तों वीडियो से समदेद अगर आपकी कोई राय है तो कमेंट से बॉक्स में ज़रूर बताईगा। वीडियो को लाइक कर देना शेयर कर देना और चैनल पर आप नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना आपने अपना कीमती समय दिया इसके लिए धन्वाज।